नमस्कार प्यारे साथियों ओनलाइन फिजिकल एजुकेशन यूटूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों रोज की इतने लाए हैं टॉप 30 MCQ टेस्ट जो बिल्कुल परिश्चा पेटन पर आधारित हैं तो आप लोग वीडियो को लाइक सेर कर दीजिएगा अगर चैनल पर पहली वार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे जिसमें आज का पहला पसंद है बैड मिंटन के एकल मैच में दोनों खिलाडियों का अंक 20 बराबर होने पर कितने अंक प्राप्त करने वाला खिलाड़ी बीजई होगा तो यहाँ पर वन आपसंद करेक्ट हो जाएगा 22 अंक जिमनास्टिक महिला बर्ग में कौन सा इवेंट नहीं है चार आपसंद हैं आप लोग करेक्ट आंसर चूच कीजिए तो यहाँ पर फिरी आपसंद आपका करेक्ट हो जाएगा पामेल हास ACI खेलों का आयोजन कौन करता है यहाँ पर फोर आपसंद आपका करेक्ट हो जाएगा OCA निम्न लिखित में कौन सा खेल ब्यक्तिकत है टू आपसंद करेक्ट हो जाएगा फैंसिंग भारत ने ओलंपिक खेलों में अब तक कितने सुन पदक प्राप्त किये हैं चार आपसंद आप लोग करेक्ट आपसंद चोज़ कीजिए फोर आपसंद करेक्ट हो जाएगा दस किसी खेल में सीखा गया कौसल अन खेल को सीखने में साहिक होता है तो उसे कहते हैं इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे एक दिवसिय अंतराश्टी किर्केट मैच में प्ले कौन साइड लेता है तो यहां पर थिरी आपसंद करेक्ट हो जाएगा बैटिंग एबं बालिंग दोनों साइड अंतराश्टी अलमपिक समीत के अधिश्च का चुनाव कितने बरसों के लिए होता है यहां पर थिरी आपसंद करेक्ट हो जाएगा आठ बरस के लिए किर्केट खेल में इस टंप की चोड़ाई कितनी होती है चार आपसन है आप लोग करेक्ट आंसर चूज कीजिए तो यहाँ पर फोर आपसन आपका करेक्ट हो जाएगा 9 इंच बास्केट वाल खेल का समय होता है चार आप्सन हैं आप लोग correct answer चूज कीजिए तो यहाँ पर two आप्सन आपका correct हो जाएगा दस मिनट के चार quarter दवड प्रारम की इस्थित में कितनी दूरी से अधिक दवड में धावक हास से जमीन को इस परस नहीं कर सकता तो यहाँ पर two आप्सन correct हो जाएगा चार सो मीटर से अधिक दूरी बोली बोल में लिबरू खिलाड़ी के लिए count सकते है तो यहाँ पर one आप्सन correct हो जाएगा वह service नहीं कर सकता सहन सकती परिच्छन के लिए प्रियोग होता है थिरी आप्सन correct हो जाएगा ट्रेड मिल बर्स दोजास साथ के अरजुन पुरुसकार प्राप्त करने वाले खिलाडियों में कवन समलित नहीं है चार आप्सन है आप लोग correct answer चूज कीजिए टू आप्सन correct हो जाएगा शाइना नहवाग एक एथलीट किसी इवेंट में भाग लेना सुनिचित करने पुष्टी के बाद अंतिम समय में उस इवेंट में भाग ना लेकर अन इवेंट में भाग लेता है तो उसके लिए क्या निर्णे होगा चार आप्सन है आप लोग correct answer चूज कीजिए तो यहाँ पर टू आप्सन correct हो जाएगा उसे पहले सुनिचित इवेंट के लिए आयोग किया जाएगा प्रणायाम में रेचक का अर्थ है चार आप्सन है आप लोग correct answer चूज कीजिए तो आप्सन correct हो जाएगा स्वांस छोड़ना निम्न रिखित में से कौन सा आईसो टोनिक प्रसिछन के अंतरगत आता है तो यहाँ पर टू आप्सन correct हो जाएगा बेट ट्रेनिंग पसिछन कारिकरम में एथलेट के खुराक में कार्भो हाइडरेट की मात्रा होनी चाहिए चार आप्सन है आप लोग correct answer चूज कीजिएगा यहाँ पर वन आप्सन correct हो जाएगा 60 से 65 प्रतिसात लंबी कूद में पर्थम इस्थान के लिए टाई है तो दोनों की पिछली कूद भी बराबर है क्या निर्णे होगा तो यहाँ पर टू आप्सन correct हो जाएगा दोनों को पुना दो कूद का मौका प्रदान किया जाएगा ब्रद्धि को प्रभावित करने वाले कारक है चार आप्सन है आप लोग correct answer चूज कीजिएगा तो यहाँ पर फोर आप्सन आपका correct हो जाएगा इन में से सभी शेल्डन के सारीरिक बरगी कड़ में मेसो मौर्फ का तातपर है तो टू आप्सन यहाँ पर correct हो जाएगा एथलेटिक माइक्रो साइकिल परसिच्छन की अवद होती है चार आप्सन है आप लोग correct answer चूज कीजिएगा यहाँ पर one option correct हो जाएगा साथ दें स्विग्णो माइनो मीटर किसका मापन करता है तो यहाँ पर one option correct हो जाएगा लक्त चाप का सीखने के अंतरदर्ष्ट के सिद्दानत का प्रित्पादन किस ने किया चार आप्सन है correct answer आप लोग चूज कीजिए तो थिरी option यहाँ पर correct हो जाएगा कोहलर इस पाइरो मीटर किसके मापन के लिए प्रियोग होता है चार आप्सन है अप लोग correct answer चूज कीजिए तो यहाँ पर four option correct हो जाएगा फेपनों की छमता फासबरी फ्लाइव इस टाइल किस इवेंट की तकनिक है यहाँ पर two option आपका correct हो जाएगा उची कूद बठकल जम्प का प्रियोग होता है यहाँ पर four option correct हो जाएगा इन में से सभी में सारे डिक सिच्चा के पाठ बित्रण में सोरी बिबरण में किस बात का ध्यान रखना अवश्यक नहीं है चार option है correct answer आप लोग चूज कीजिए तो यहाँ पर two option correct हो जाएगा धार्मिक आधार का अगला option है बीजिंग ओलम्पिक में कुष्टी एवं बाक्सिंग प्रत्योगिता में भारत ने किस बर्ग में कांस पदक जीते तो यहाँ पर three option correct हो जाएगा सुसील कुमार 66 kg एबं बिजेंदर कुमार 75 kg आज का अंतिम प्रसंद है किसी टेश्ट के चैन के लिए क्या माम दंड अवश्यक है तो यहाँ पर four option आपका correct हो जाएगा इन में से सभी तो दोस्तों आप लोग अपना score कमेंट वाक में जरूर बताएगा बिलते हैं अगले वीडियो में पोरा वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों जैहिंद जैवार